किशोर जनसंख्या। बच्चों, अभी हम थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं किशोर जनसंख्या पर, मतलब जिसे हम टीनेजर्स कहते हैं। जो हमारा यूथ जनरेशन होता है या युवा वर्ग की आ, हमने जब एज स्ट्रक्चर या एज कंपोजिशन पढ़ा था तो हमने देखा था युवा वर्ग जो हमारे 15 टू 59 इयर्स तक का एज ग्रुप था और जो बाल आयु वर्ग था उसमें हमने देखा था ज़ीरो टू फिफ्टीन ईयर्स। तो इन दोनों के बीच का एक जो एज ग्रुप होता है टेन टू नाइनटीन, दस से लेकर उन्नीस साल के बीच के जो बच्चे हैं या हम जिन्हें टीनेजर्स कह रहे हैं, इन पर आज हम थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। तो आपके मन में ये प्रश्न उठ रहा होगा कि इतना हम इस एज ग्रुप को इतना महत्व क्यों दे रहे हैं या हम इनकी चर्चा अलग से क्यों करें। तो मैं आपको बता दूं, अगर आप टेंथ क्लास के बच्चे हैं तो आप दस साल से कम उम्र के तो होंगे ही नहीं और ना ही उन्नीस साल से अधिक के होंगे, तो आप भी इसी एज ग्रुप में आ रहे हैं। और आप जैसे ही इस एज ग्रुप वाले जो बच्चे हैं, इनका, इनके बारे में जो अध्ययन करना हमारे लिए महत्वपूर्ण इसलिए हो जाता है क्योंकि हम ये मान के चल रहे हैं कि इस एज ग्रुप के जो बच्चे हैं वो हमारे भविष्य, भविष्य के लिए एक महत्वपूर्ण संसाधन है या भविष्य के एक उत्पादक हैं। इसलिए हमें इस एज ग्रुप की जनसंख्या को बहुत ही संभाल कर या इनके विकास के लिए बहुत अधिक प्रयास करना हमारे लिए आवश्यक हो जाता है। और जब हम बात कर रहे हैं कि ये हमारे भारत की कुल जनसंख्या का पांचवा हिस्सा है, तो मतलब हम आगे के दशकों की बात करें तो लगभग दो से तीन दशक तक हम देखेंगे कि हमने यदि इस, इस एज ग्रुप को बहुत संभाल के रखा या इन, इनका विशेष तौर पर ध्यान रखा तो आगे आने वाले दो से तीन दशकों में हमारे सामने हमारे एक युवा जनरेशन, युवा पीढ़ी तैयार होगी, कार्यशील जनसंख्या तैयार होगी, जो हमारे लिए भविष्य की एक उत्पादक वर्ग के रूप में कही जा सकती है। और हम देखते हैं कि इस एज ग्रुप में एक समय होता है जब शारीरिक परिवर्तन तो होते ही हैं और शारीरिक परिवर्तन के साथ-साथ भावनात्मक परिवर्तन भी इस एज ग्रुप में देखे जाते हैं। तो इसलिए अगर ये एज ग्रुप जो है ये एक कमज़ोर वर्ग रहा तो हम कहेंगे कि हम आगे आने वाले जो विकास है उसके मार्ग में एक बाधा उत्पन्न करेंगे। और यदि हमने इस एज ग्रुप में अभी से ध्यान दिया, मतलब कि जैसे इनके पोषण से संबंधित, स्वास्थ्य से संबंधित या शिक्षा से संबंधित और इनके भावनात्मक पहलुओं पर यदि हम अभी से ध्यान देकर इनके विकास के लिए आगे बढ़ेंगे तो हम कह सकते हैं कि एक अच्छे उत्पादक जो हैं वो हम भविष्य के लिए तैयार करेंगे।
और जनरली हम देखते हैं कि हमारे भारत में या अधिकतर जो विकासशील देश होते हैं वहाँ पर हम देखते हैं कि जो भोजन किया जा रहा है, मान लो एक पोषण या स्वास्थ्य से संबंधित हम बात कर रहे हैं, तो जब हम भोजन की बात करते हैं तो भोजन जो किया जाता है वो पेट भरने के लिए है, या आजकल के बच्चों की जो जनरली इस एज ग्रुप की ही हम बात कर रहे हैं, तो वो खाने के लिए जो चाइनीज़ आइटम है या pizza, burger, Maggi, pasta, noodles, ये सारी चीज़ें हैं, वो उनको लगता है ये खा लिया, पेट भर गया, हो गया। और खाने के लिए जो जो पोषक तत्व जिनमें न्यूट्रिशंस हमें मिलते हैं, उनको खाने में उनकी कोई रुचि नहीं होती, या तो वो पसंद नहीं है या उनको उन्हें लगता है कि हम डेली इन्हीं चीज़ों को कितना खाएं। तो इससे पेट तो भर जाएगा, लेकिन आपको न्यूट्रिशंस या सही पोषक तत्व जो हैं वो नहीं मिल पाएंगे। इसलिए आपको स्वयं को भी इस बात को ध्यान देना होगा कि आपको अपने शरीर के पोषक तत्वों को बढ़ाना होगा, बीमारियों से लड़ने के लिए अपनी प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाना होगा, और साथ ही साथ सभी जो सामाजिक और भावनात्मक चीज़ें हैं या पहलू हैं उन पर आपको विशेष रूप से नज़र रखनी होगी। तभी आप आगे हम कह सकते हैं कि एक स्वस्थ और कुशल उत्पादक के रूप में तैयार होंगे। और इस एज ग्रुप के साथ साथ शासन को, माता-पिता को और जितने भी जो नीति निर्माण बनाने वाले हैं उन सभी को भी इस एज ग्रुप की तरफ जो है वो बहुत अधिक ध्यान देना होगा। और विशेषकर हम देखते हैं कि हमारे देश में इस एज ग्रुप की जो लड़कियां होती हैं वो अधिकतर एनीमिया से पीड़ित होती हैं, मतलब रक्त की कमी वाली समस्या से पीड़ित होती हैं। तो इसके लिए उन लड़कियों को भी जागरूक करना होगा कि वो खुद अपने स्वास्थ्य के लिए अवेयर हों और साथ ही साथ आ, उनके जो इर्द गिर्द रहने वाले हैं, चाहे वो माता-पिता हों या वो शिक्षक हों, इन सभी को और विशेष तौर पर शासन को भी आ, इसके लिए विशेष योजनाएं जो हैं वो तैयार करनी होंगी, ताकि हम एक, मैं फिर से कहूँगी कि एक कुशल और स्वस्थ उत्पादक जो है हम भविष्य के लिए एक संसाधन के तौर पर तैयार कर पाएँ। बच्चों, अब हम जनसंख्या की एक दूसरी विशेषता जिसे लिंगानुपात कहते हैं, इस पर चर्चा करते हैं। लिंगानुपात का तात्पर्य क्या होता है? लिंग अनुपात, सेक्स रेशियो, मतलब किसी भी स्थान में प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की कितनी संख्या है, इसे हम लिंगानुपात कहते हैं। और इसे ज्ञात करने का भी तरीका यही है कि प्रति हजार पुरुषों के पीछे महिलाओं की संख्या, तो पुरुषों की संख्या और उस पर महिलाओं की संख्या और उसे मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा हजार से, क्योंकि हम इसे कि, किसमें ज्ञात कर रहे हैं, प्रति हजार पर। तो हमारे सामने लिंगानुपात जो है वो निकल कर आ जाएगा।
अच्छा, आप ये बताइए कि हम आ, किसी भी देश में लिंगानुपात का या वहाँ पर महिलाओं की स्थिति का अध्ययन क्यों करें और महिलाओं की स्थिति भी पुरुषों के अनुपात में क्यों ये महत्वपूर्ण है हमारे लिए अध्ययन करना। तो बच्चों, हमें पता है कि जो महिलाएं होती हैं वो किसी भी एक देश की भी हम बात नहीं करें तो एक समाज में भी हम कहें कि उस समाज के विकास का सूचक होती हैं। चाहे वो बच्चों में या एक परिवार को संभालने का काम तो करती ही है, एक अच्छे संस्कार की जो हम बात कर रहे हैं किसी भी बच्चे में, तो वो शाला में प्रवेश तो बाद में लेता है, लेकिन अपने परिवार से ही उसकी शिक्षा जो है वो प्राथमिक शिक्षा पहले अपने परिवार से और अपनी माँ से ही प्रारंभ होती है। और दूसरे शब्दों में हम कहें तो अगर किसी भी स्थान में महिलाओं की जो संख्या है वो कम होती है, लिंगानुपात कम होता है, उनकी स्थिति अच्छी नहीं होती, तो क्या प्रभाव पड़ेगा किसी देश पर या किसी समाज पर? तो हम देखते हैं, पहली बात तो जो एक पुरुष प्रधान समाज की हम यदि बात कर रहे हैं, महिलाओं की कमज़ोर स्थिति या लिंगानुपात का कम होना किसी समाज के पुरुष प्रधान समाज होने की तरफ इंडिकेट करता है या उसकी तरफ उसका सूचक होती है। और दूसरी चीज़, अगर वर्तमान में भी हम देख रहे हैं गर्भ में ही भ्रूण हत्या, जो महिला शिशु है या बालिका जो शिशु है उसका पता लगाकर अन्य जो तरीके हैं, आधुनिक तरीकों को अपनाकर उनकी गर्भ में ही हत्या कर दी जा रही है। और जो लिंगानुपात है वो कम होता जा रहा है, महिलाओं की जो संख्या है, लड़कियों की संख्या वो कम होती जा रही है। तो भाई इतने पुरुष हैं, इन फ्यूचर सोचिए उनके लिए जितने पुरुष हैं उतनी महिलाएं तो होनी ही चाहिए, अदरवाइज जो युवा वर्ग है वो अविवाहित रह जाएगा। तो पहला फैक्टर तो ये। और दूसरा चीज़ हम देख रहे हैं या हम ये कहें कि ये किस तरफ आ, सूचित करता है महिलाओं की कमज़ोर स्थिति, मतलब वहाँ पर लिंगानुपात जिस भी स्थान में कम होगा वहाँ पर महिलाओं पर शोषण है, अलग-अलग प्रकार के अत्याचार या उनमें अशिक्षा और कुपोषण की स्थिति को प्रदर्शित करता है। अगर हम भारत में भी नज़र डालें तो हम देखेंगे कि जिस स्थान में हमें महिलाओं की स्थिति कम दिख रही है, कमज़ोर दिख रही है, लिंगानुपात कम मिल रहा है, तो वहाँ पर हम देखेंगे कि वहाँ पर महिलाओं की जो शिक्षा है उस पर ध्यान नहीं दिया जाता, उसमें उनकी समाज में समान सहभागिता की तरफ भी कोई ध्यान नहीं दिया जाता और साथ ही साथ उनके पोषण स्तर का भी कोई ध्यान नहीं रखा जाता है। तो इसी कारण से लगातार महिलाओं की स्थिति जो है वो चिंतनीय हो रही है।
और हम अपने आसपास भी देखते हैं, अपने परिवार और आ, समाज की जब हम बात करते हैं तो उसी में हम देखते हैं कि एक घर में, एक परिवार में यदि एक बालक शिशु है और एक बालिका शिशु है, एक लड़का है और एक लड़की है, तो हम देखेंगे कि दोनों के ही पोषण और शिक्षा में भेदभाव किया जाता है। मतलब जो लड़का है उसकी शिक्षा पर अधिक ध्यान दिया जाएगा और उसके पोषण स्तर का भी ध्यान रखा जाएगा, लेकिन वहीं जो लड़की है उसके पोषण का कोई ध्यान नहीं रखा जाएगा और ना ही उसकी शिक्षा की तरफ ध्यान दिया जाएगा और ये कहकर उसे टाल दिया जाता है कि तुम्हें तो भाई दूसरे घर जाना है। तो हमारे भारत के एक पुरुष प्रधान समाज में ये एक बहुत चिंता का विषय है कि हमारे यहाँ लिंगानुपात जो है वो क्रमशः कम होता जा रहा है। तो बच्चों, हम देखते हैं कि किसी भी स्वस्थ समाज में महिलाओं और पुरुषों की जो संख्या है वो समान होनी चाहिए, तभी वो समाज और देश जो है वो विकास कर सकता है। अब कुछ हम आंकड़ों पर नज़र डालें तो जब हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर या विश्व स्तर पर देखते हैं तो स्वीडन, जापान, नेपाल और भारत, ये चारों देशों की यदि हम तुलना करें तो देख रहे हैं कि स्वीडन, जापान और नेपाल में जो महिलाओं की स्थिति है वो काफ़ी अच्छी है। यहाँ पुरुषों की तुलना में महिलाओं की संख्या जो है वो अधिक है, लेकिन हमारे भारत में जो लिंगानुपात है वो मात्र 940 है। मतलब हम यहाँ क्या देख रहे हैं कि लिंगानुपात हमें कम देखने को मिलता है, निम्न है। पुरुषों की तुलना में महिलाओं की संख्या हमें कम मिल रही है। और जब हम इसमें स्थानिक स्तर पर अध्ययन करें तो देखेंगे कि केरल में, पूरे देश में केरल में सबसे अधिक लिंगानुपात मिलता है, जहां पर प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की जो संख्या है वो एक हज़ार चौरासी है, वन ज़ीरो एट फोर। और इसके बाद जैसे तमिलनाडु है, वहाँ हमें नौ सौ पंचानवे, आंध्र प्रदेश नौ सौ इक्यानवे, हमारे छत्तीसगढ़ में भी लिंगानुपात नौ सौ इक्यानवे मिलता है। और ये राज्य जो हैं वो ऐसे हैं जहाँ पर लिंगानुपात हमारे राष्ट्रीय औसत से अधिक है। हमारा राष्ट्रीय औसत 940 है और इन राज्यों में हमें इस औसत से अधिक लिंगानुपात मिलता है। और लेकिन वहीं पर जब हम बात करते हैं हरियाणा की, गुजरात की और राजस्थान की, तो ये राज्य ऐसे हैं जहाँ पर लिंगानुपात हमें राष्ट्रीय औसत से भी और कम देखने को मिलता है। मतलब यहाँ पर महिलाओं की स्थिति और भी ज़्यादा खराब है। अब इन सबसे हम ये अनुमान लगा सकते हैं कि भारत के किस राज्य में महिलाओं की स्थिति जो है वो कमज़ोर है और इसे सुधारने के लिए हम क्या-क्या उपाय जो हैं वो कर सकते हैं। तो पूरे देश में और वहाँ पर अलग-अलग स्थानों में हम पुरुष और महिलाओं की स्थिति, मतलब प्रति हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की स्थिति को ज्ञात करने के लिए इस चार्ट का सहारा ले सकते हैं। बच्चों, हम लिंगानुपात पर चर्चा कर रहे थे और हमने देखा कि भारत में स्त्रियों की जो स्थिति है वो बहुत अच्छी नहीं है। प्रति हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या जो है वो सिर्फ 940 थी। और यदि आप इस आंकड़े पर नज़र डालें ग्राफ के माध्यम से, तो हम देख रहे हैं कि लगातार जो है वो लिंगानुपात की स्थिति गिरती हुई नज़र आ रही है। मतलब अगर हम कहें कि हम विकास कर रहे हैं, विकास की ओर आगे बढ़ रहे हैं, तो स्थिति ये नहीं होनी चाहिए, स्थिति इसके विपरीत होनी चाहिए। क्योंकि हम विकास किसे कहेंगे? एक समाज के दो महत्वपूर्ण पहलू होते हैं, पुरुष और महिलाएं। तो जब समाज में इन दोनों को समान अवसर, समान सहभागिता या जो इक्वल केयर की जब हम बात करते हैं, या हम शैक्षणिक सुविधा उसमें भी समानता की चर्चा करें, तो ये जब तक इन दोनों ही वर्गों को एक समान नहीं मिले तो हम कैसे कह सकते हैं कि हम विकास की एक अच्छी दिशा को पकड़ रहे हैं। और यही जो आंकड़े हैं ये इस बात को झुटला रहे हैं कि हम विकास की सही दिशा नहीं पकड़ पा रहे हैं, क्योंकि हमारे देश में महिलाओं की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। और इसके पहले भी हमने चर्चा की कि भारत के साथ साथ बहुत सारे भारत के ही जो राज्य हैं वहाँ पर भी लिंगानुपात जो है उसमें हमको विषमता देखने को मिलती है। किसी राज्यों में इनकी स्थिति काफ़ी बेहतर है, लेकिन बहुत से ऐसे राज्य हैं जहाँ पर कि भारत का या हम कहें कि राष्ट्रीय औसत से भी लिंगानुपात जो है वो कम देखने को मिलता है। तो कारण क्या है, पहले भी हमने चर्चा की है। और हम देखते हैं कि जो समाज में स्त्रियों की स्थिति है वो एक भेदभावपूर्ण स्थिति है, बढ़ता हुआ भेदभाव या आर्थिक और सामाजिक स्तर पर जो है उनको नकारात्मकता या हम कहें कि उनकी तरफ जो है ध्यान नहीं दिया जाता। सामाजिक स्तर पर मतलब सामाजिक भागीदारी की हम बात करें या फिर आर्थिक स्तर पर आर्थिक सहभागिता की बात करें, और ये कहकर टाल दिया जाता है कि आ, आप एक महिला हैं और आपको एक घर की रसोई तक ही सीमित रहना है। और इन वाक्यों के साथ जो है वो एक समाज या देश, राष्ट्र में उनकी आर्थिक भागीदारी को बहुत हद तक सुनिश्चित नहीं किया जाता।
और यही कारण है कि महिलाएँ जो हैं वो पिछड़ रही हैं और समान सहभागिता उनकी नहीं हो पा रही है। हालाँकि अभी की वर्तमान स्थिति देखें तो काफ़ी हद तक सुधार हुआ है, लेकिन पूरी तरह सुधार हम नहीं कह सकते क्योंकि हम हमारे देश में या समाज में ही जो पढ़े लिखे लोग हैं वहाँ पर भी हम देखते हैं कि आधुनिक तकनीकों का प्रयोग करके गर्भ में ही जो है वो महिलाओं को, महिला शिशुओं को मार दिया जाता है। तो जब हमारी सोच शिक्षित होने के बाद भी ऐसी है तो हम सोच सकते हैं कि हम हमारे लिए कितना चिंता का विषय है। आइए अब हम बात करते हैं कि जैसे तमिलनाडु है या हम केरल की चर्चा कर रहे थे, तो क्या कारण है जहाँ पर जो वहाँ पर महिलाओं की स्थिति जो है वो राष्ट्र की अपेक्षा बेहतर है या एक बेहतर स्थिति में है वहाँ लिंगानुपात की स्थिति। तो महिलाओं को दी जाने वाली बेहतर सुविधाएँ, स्वास्थ्य सुविधाएँ, चिकित्सा संबंधित सुविधाएँ, या समाज में भी हम देखेंगे कि महिलाओं की एक सक्रिय भूमिका जो है वो इन राज्यों में देखने को मिलती है। और साथ ही साथ जो है आर्थिक स्वावलंबन, मतलब आर्थिक क्षेत्र में भी उनकी भागीदारी को इन राज्यों में सुनिश्चित किया गया है। जैसे पुरुष की भागीदारी होती है आर्थिक क्षेत्र में, ठीक उसी प्रकार से इन राज्यों में महिलाओं की भी भागीदारी होती है, जिस कारण से इन राज्यों में हमें महिलाओं की स्थिति या लिंगानुपात की जो स्थिति है वो एक बेहतर स्थिति में देखने को मिलती है। लेकिन इसके साथ ही साथ यदि हम आ जाएं जो पूरे मैदानी राज्य हैं, फिर हम बात कर लें पंजाब की, हरियाणा, उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, यहाँ पर लिंगानुपात की स्थिति जो है वो बहुत दयनीय स्थिति है या चिंतनीय है ये जो स्थिति। और कारण क्या है? कारण ये है कि वहाँ पर महिलाओं को आर्थिक अवसर बहुत कम मिलता है, आर्थिक रूप से भागीदारी का। इसके साथ ही साथ जो प्राचीन काल से चली आ रही है रूढ़िवादिता, उस रूढ़िवादिता में एक प्रमुख कारण ये है कि लोगों का ये मानना होता है कि समाज में या एक परिवार को या हम कहें कि एक पिता को मोक्ष दिलाने का जो काम है, माता-पिता को मोक्ष दिला, दिलाने का जो कार्य है वो सिर्फ एक पुत्र ही करता है। और इस वजह से हम देखते हैं कि परिवार में एक पुत्र संतान की जो उम्मीद है या लोग अपेक्षा करते हैं वो बहुत ज़्यादा है, उम्मीद से बहुत ज़्यादा है, और इसके लिए वो किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार हो जाते हैं।
और यही कारण है कि इन क्षेत्रों में भी हम देखेंगे कि इस प्राचीन रूढ़िवादिता को अभी तक अपनाया जा रहा है और जिसके कारण गर्भ में ही इन आ, महिला शिशुओं की जो है वो हत्या कर दी जाती है, उन्हें इस दुनिया में आने से पहले ही रोक दिया जाता है। और साथ ही साथ चूँकि ये एक पितृसत्तात्मक जो समाज है जिसके कारण पुरुषों को वहाँ पर प्रधानता दी जाती है, तो सामाजिक स्थिति भी इन राज्यों में बहुत बेहतर या बहुत अच्छी नहीं की जा, नहीं कही जा सकती, जिसके कारण चाहे स्वास्थ्य से संबंधित हो या शिक्षा से संबंधित हो, सभी क्षेत्रों में जो है महिलाओं को भेदभाव का सामना करना पड़ता है और इस, इसके कारण वो हिंसा के शिकार होते हैं। हिंसा के साथ-साथ भेदभाव और बहुत सारे जो अत्याचार हैं, घरेलू अत्याचार के भी ये जो महिलाएं हैं इन राज्यों में शिकार होती हैं, जिसके कारण यहाँ पर महिलाओं की एक दयनीय दशा हम कह सकते हैं या चिंतनीय है, जो लिंगानुपात के आंकड़े हमें बताते हैं वो इस ओर इशारा कर रहे हैं कि इन राज्यों में अब महिलाओं की स्थिति को बेहतर करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास जो हैं वो किए जाने चाहिए। ये तो सभी राज्यों की बात हो गई। अब हम बात करते हैं अपने छत्तीसगढ़ पर। तो छत्तीसगढ़ में हमने देखा कि यदि हम राष्ट्रीय औसत से तुलना करें तब भी और काफ़ी बेहतर स्थिति में है छत्तीसगढ़ में महिलाओं की स्थिति। यहाँ पर हमने देखा कि लिंगानुपात जो है वो नौ सौ इक्यानवे प्रति हजार पुरुषों पर, हाँ, उसके पीछे नौ सौ इक्यानवे महिलाएं जो हैं वो छत्तीसगढ़ में मिलती हैं। छत्तीसगढ़ में भी पूरे राज्य में समानता नहीं है लिंगानुपात में, यहाँ भी हमें इसके वितरण में विषमता देखने को मिलती है। और विषमता ऐसी कि यदि हम इसके मैदानी क्षेत्र, मध्य मैदानी क्षेत्र में चले जाएं और इस मध्य जो मैदानी क्षेत्र है, छत्तीसगढ़ का जो मैदान है, उसमें जितने भी जिले हैं हम उसे विकसित जिले कहते हैं। विकसित जिले मतलब जनसंख्या तो है ही और साथ ही साथ शिक्षा का स्तर भी यहाँ पर जो है वो उच्च देखने को मिलता है। लेकिन इन्हीं जिलों में हमें जो है लिंगानुपात बहुत कम देखने को मिलता है। मैंने अभी कहा था ना कि समाज जितना भी शैक्षणिक रूप से भी हम विकसित होते जा रहे हैं, शिक्षा के स्तर में भी बेहतर सुधार हो रहा है, लेकिन जो हमारी मानसिकता है, एक रूढ़िवादी मानसिकता, उसमें बहुत सुधार नहीं हो पाया है। जो हम एक पुत्र संतान के पीछे भागते हैं, वो मानसिकता हम, हमारी जो है वो बहुत हद तक अभी बनी ही हुई है, उसमें बदलाव नहीं आ पाया है। लेकिन यदि हम छत्तीसगढ़ के जो पठारी हिस्से हैं, चाहे हम उत्तर की तरफ चले जाएं या दक्षिण की तरफ, उसमें भी यदि हम बस्तर संभाग में आते हैं तो संभाग में हम देखते हैं कि महिलाओं की स्थिति बहुत बेहतर है, क्योंकि हमें मालूम है इस दक्षिण के इस पठारी हिस्से में पूरा जनजाति बाहुल्य जनसंख्या हमें देखने को मिलती है और इन जनजातियों में हम देखेंगे या इस जनजातीय समाज में है।
वहाँ पर पितृसत्तात्मक समाज नहीं मिलता। यहाँ एक परिवार में महिला जो है वो मुखिया होती है, या हम कहें पूरे परिवार के जितने महिला सदस्य हैं वहाँ पर उन्हें बहुत ज़्यादा महत्व दिया जाता है, उनकी बहुत इम्पोर्टेंस होती है, या समाज में भी उनकी भागीदारी को सुनिश्चित किया जाता है। और यही कारण है कि हम देख रहे हैं, आंकड़े हमें बताते हैं कि बस्तर का जो लिंगानुपात है वो प्रति हजार पुरुषों के पीछे 1023 है, जो बहुत एक हम कह सकते हैं एक बेहतर स्थिति में है महिलाएं जो हैं। तो हमने देखा यहाँ भी वितरण में असमानता देखने को मिलती है। चूँकि हम कहते हैं एक जनजाति बाहुल्य समाज या जनजाति समाज जो है वो शिक्षा के स्तर से पिछड़ा हुआ है, आर्थिक रूप में पिछड़ा हुआ है, लेकिन यदि हम समाज में पुरुष और महिलाओं की भागीदारी की बात करें तो हमने देखा कि यहाँ पर ये एक रूढ़िवादिता जो है, सोच जो है वो यहाँ पर हमें देखने को नहीं मिलती। और वहाँ पर पुरुष और महिलाएं और पुरुषों की भी अपेक्षा हम देख रहे हैं कि महिलाओं की बहुत अच्छी स्थिति यहाँ पर देखने को मिलती है। अब अगर हम आगे बात करें कि अब युवा वर्ग के साथ साथ हमें जब हम बाल आयु वर्ग में आ जाते हैं, मतलब शून्य से छः आयु वर्ग में यदि हम महिलाओं की स्थिति देखें या महिला शिशुओं की संख्या को देखें तो इसमें हमको दशा जो है वो और ज़्यादा चिंतनीय नज़र आती है। क्योंकि जब हम भारत की बात करते हैं तो हम देख रहे हैं शून्य से छः आयु वर्ग में लिंगानुपात या प्रति हजार पुरुषों में महिलाओं की जो संख्या है वो मात्र 914 मिलती है। मतलब यदि हम सामान्य लिंगानुपात जो 940 कह रहे हैं तो शून्य से छः आयु वर्ग में तो ये और बहुत ज़्यादा कम हो गया, 914 मात्र। और यदि हम अपने छत्तीसगढ़ में आ जाते हैं तो यहाँ भी हम देख रहे हैं कि सामान्य रूप से लिंगानुपात की स्थिति तो बेहतर है, लेकिन इसी आयु वर्ग में शून्य से छः आयु वर्ग में हम लगातार तीन दशकों की यदि बात करें तो इसमें गिरावट की जो स्थिति है वो दर्ज की जा रही है। मतलब जो उन्नीस सौ इक्यानवे में नौ सौ चौरासी था वो 2001 में 975 हो गया और 2011 जन, जनगणना में ये घटकर और नौ सौ चौंसठ ही रह गया है। तो ये जो गिरावट की स्थिति हम देख रहे हैं तो ये इस बात की ओर इशारा कर रहे हैं कि ये लगातार जो समाज की सोच है उसमें परिवर्तन हो रहा है। लोग वही एक पुत्र संतान की अपेक्षा में लड़कियां होती हैं उनका गर्भ में ही जो है वो आधुनिक तरीके से या आधुनिक या वैज्ञानिक तरीकों को अपनाकर ये उनकी मृत्यु करवा दे। तो ये कुछ कारण हैं और हम कहें कि ये इंडिकेशन है, संकेत दे रहे हैं हमें ये गिरता हुआ लिंगानुपात जो है कि समाज की सोच में परिवर्तन आ रहा है। वो आ, इस आयु वर्ग में लिंगानुपात का कम होना इस परिवर्तन को दिखा रहा है कि लोग जो हैं वो लड़कियों को समाज में कम प्राथमिकता दे रहे हैं और लड़कों को प्राथमिकता अधिक दी जा रही है। तो ये बहुत अधिक चिंता का विषय है और इसमें लोगों को जागरूक करने की आवश्यकता हमें नज़र आ रही है। और हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि लिंगानुपात की स्थिति बेहतर होना किसी विकास किसी राष्ट्र के विकास के लिए बहुत आवश्यक है, क्योंकि समान रूप से एक दोनों महत्वपूर्ण पहलू है। ना तो महिलाओं के बिना ही काम चलेगा, ना ही पुरुषों के बिना। एक समाज के विकास के लिए और एक जब समाज का विकास होगा तो हाँ, किसी राष्ट्र का भी विकास होगा। तो इसके लिए आ, उस समाज में महिला और पुरुष दोनों को समान अवसर, समान सहभागिता मिलनी चाहिए, या समान हम जो कहें कि केयर की जब बात करते हैं, ध्यान की, उसमें स्वास्थ्य है, शिक्षा है, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं, तो उसमें दोनों ही वर्ग को समान अवसर और समान सहभागिता मिलनी चाहिए। जनसंख्या की एक अगली विशेषता उसकी व्यावसायिक संरचना, ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर, या हम इसी को कह सकते हैं कि आ, किसी भी देश की जितनी जनसंख्या होती है उसमें कार्यशील जनसंख्या का कितना अनुपात होता है, या व्यावसायिक संरचना को हम कार्यशील जनसंख्या में लगे हुए लोगों की संख्या भी कह सकते हैं। तो हमारे देश में कार्यों का विभाजन जो है वो तीन सेक्टर या तीन वर्ग में आ, रखा गया है। पहला है प्राथमिक क्रियाएं या प्राइमरी सेक्टर, दूसरा द्वितीय क्रियाएं या सेकेंडरी सेक्टर, और तीसरा है तृतीय क्रियाएं या टर्शरी सेक्टर। तो पहले ये समझना होगा कि ये तीनों वर्गों में कौन-कौन से या किस प्रकार की जो क्रियाएं हैं वो शामिल हैं। तो जो प्राथमिक सेक्टर होता है या प्राइमरी सेक्टर या प्राथमिक क्रिया जिसे हम बोल रहे हैं, उसमें हम कहेंगे प्राथमिक क्रियाएं मतलब धरातल से जुड़ी हुई, जैसे कि कृषि का कार्य हो गया, पशुपालन हो गया, खनन हो गया, ये सब जमीन से जुड़ी हुई चीज़ें या धरातल से जुड़ी बातें हैं। मतलब आप कृषि कार्य करते हैं तो भी जमीन में कर रहे हैं, खनन का कार्य भी आप धरातल को खोदकर ही आ, करते हैं, और जब पशुपालन करते हैं तो पशुओं को चरा रहे हैं तो भी आप हरी हरी घास चराते हैं चारागाह के माध्यम से, जो कि जड़ी जमीन से जुड़ी हुई है। तो आ, फिर मत्स्य पालन है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये आपके प्राथमिक क्रिया के अंतर्गत आती हैं। अब दूसरा है सेकेंडरी एक्टिविटीज़ या द्वितीय क्रियाएं। तो द्वितीय क्रियाओं के अंतर्गत वे क्रियाएं शामिल होती हैं जो प्राथमिक क्रिया से जुड़ी हुई होती हैं। जैसे कि आपने पशुपालन किया, गाय या भैंस, उससे दूध तो निकाला, या हम कहेंगे कि आपने कृषि कार्य किया और कृषि से संबंधित जो है कोई भी फ़सलें उगाई, चाहे वो कपास हो, धान हो, गेहूँ हो, और उसके बाद जो है जैसे कि खनन कार्य किया, खनन कार्य करके आप अलग-अलग प्रकार के खनिज निकाल लिए, जैसे लोहा है, कोयला है, मैग्नीज है। तो इन सब का जब रूप परिवर्तित किया जाता है तो जो रूप परिवर्तन करने की प्रक्रिया है, जो प्रोसेस है, वो आपके सेकेंडरी एक्टिविटीज या द्वितीय क्रिया के अंतर्गत आती है। जैसे कि आप दूध से या अलग-अलग टाइप के डेयरी प्रोडक्ट्स बनाएँगे, जैसे दूध से आपने दही बनाया, पनीर बनाने की जो प्रक्रिया है, खोआ बनाने की जो प्रक्रिया है, या उससे घी बनाया। तो दूध है, ये सारे प्रोडक्ट्स जो हैं वो दूध से ही जुड़े हुए हैं, लेकिन दूध का हमने रूप परिवर्तन कर दिया, उससे दही बना लिया, हाँ, उससे फाड़ कर छेना निकाल कर हमने पनीर बना लिया। ये सारे जो हैं उसके दूध के ही रूप, परिवर्तित रूप हैं। तो ये रूप परिवर्तन भी किस स्थान पर होता है, वो एक विनिर्माण उद्योग जो है वो आपके द्वितीय क्रिया के अंतर्गत आता है। ये लघु उद्योग होंगे, कुटीर उद्योग होंगे, चाहे वृहद उद्योग, मध्यम लघु या वृहद उद्योग जो है, ये सभी आपके जो विनिर्माण उद्योग हैं वो द्वितीय क्रिया के अंतर्गत आते हैं। और ये सभी आपके प्राथमिक क्रिया से जो उत्पन्न वस्तुएँ या पदार्थ होती हैं उसमें रूप परिवर्तित करके बनाई जाती हैं। जैसे अभी बताया ना, दूध और दूध से बने हुए जो प्रोडक्ट्स हैं वो उसके अंतर्गत आएँगे। फिर हम कृषि की बात कर रहे हैं, कृषि के अंतर्गत आपने गेहूँ की फसल ली और गेहूँ का रूप परिवर्तन करके आपने ब्रेड बना लिया, चावल का रूप परिवर्तित करके आपने मुरमुरे बना लिए या पोहा बना लिया। इसके साथ ही साथ जैसे खनिज अयस्क की बात कर रहे हैं तो लोह, लौह अयस्क तो आपने धरातल भूगर्भ से निकाल लिया, लेकिन उसको आप ऐसे ही यूज़ नहीं कर सकते ना, उसको आप इस्पात बनाएँगे, फिर इस्पात से अलग-अलग तरीके की चीज़ें, चाहे वो एक छोटी सी सुई से लेकर बड़ी सी मशीन हो सकती है कारखाने में जो काम आती है, या आपके घर में उपयोग किए जाने वाले अलग-अलग तरह के बर्तन। तो ये सब इस्पात में परिवर्तित, लौह अयस्क को इस्पात में परिवर्तित करने के बाद इन रूपों में उसको ढाला जाता है। तो दूसरी इस सेकेंडरी एक्टिविटीज़ की दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि जब हम प्राइमरी एक्टिविटीज़ से उत्पन्न जो पदार्थ या वस्तुएँ हैं उनका रूप परिवर्तन करते हैं तो इस रूप परिवर्तन के दौरान उसके मूल्य में भी वृद्धि हो जाती है।
मतलब कॉटन पहले उत्पन्न किया जा रहा है कृषि से, तो वो तब तक उतना यूजफुल नहीं है, लेकिन जैसे ही हमने उसे सूती वस्त्र का निर्माण कर लिया तो उसकी कीमत बढ़ जाती है। दूध, दूध की कीमत कम है, दूध से बने पदार्थ, उसका रूप परिवर्तन हुआ पनीर, तो वो उसकी वैल्यू अधिक होती है। दूध आपका पचास रुपये साठ रुपये लीटर ही मिलेगा, तो पनीर जो है वो ढाई सौ और तीन सौ रुपये किलो में बिकेगा। तो रूप परिवर्तन के दौरान हम देखेंगे कि उसके मूल्य में भी वृद्धि हो जाती है। और तीसरा जो कार्य होता है वो है आपका टर्शरी एक्टिविटीज़, या हम इसे तृतीय क्रियाएं कहते हैं। तो हम इसे ऐसे समझ सकते हैं कि जो भी द्वितीय क्रियाओं के दौरान जो वस्तुएं या पदार्थ बनाई जाती हैं, तो आ, इंसान जो है वो तो स्वयं के उपभोग के लिए सारी वस्तुओं का निर्माण नहीं करेगा, अब उसे बाजार में खपाया जाएगा। तो जो उत्पादन है उसको उपभोक्ता तक पहुंचाने की जो सारी प्रक्रिया है वो सभी आपके टर्शरी एक्टिविटीज़ के अंतर्गत आती हैं या तृतीय क्रिया के अंतर्गत आती हैं। अब जरा आप विचार कीजिए कि इसके अंतर्गत कौन-कौन सी क्रियाएं शामिल होंगी। तो खेत में जैसे गेहूं उत्पन्न की गई और उसके बाद उसको कारखाने तक ले जाया जाएगा, वहां पर उसे गेहूं का आटा तैयार होगा और मैदा भी तैयार किया जाएगा। आप ब्रेड जो खाते हैं वो दो प्रकार के हैं ना, व्हीट वाला भी खाते हैं, गेहूं से बना हुआ ब्रेड, मल्टीग्रेन जो अलग-अलग टाइप के अनाज जिसमें मिश्रित होते हैं वो ब्रेड भी खाते होंगे, और मैदे से बनी ब्रेड भी खाते हैं। तो मैदा भी गेहूं को और ज़्यादा, गेहूं का ही और परिवर्तित, गेहूं से आटा और आटे से उसको परिवर्तित किया जाता है मैदे में। और इन सभी चीज़ों से फिर क्या बनाया जाता है? ब्रेड। तो ये गेहूं से कारखाने तक और कारखाने में फिर जो वो ब्रेड बना, गेहूं का रूप परिवर्तित किया गया, आटा, मैदा, और उससे फिर जो ब्रेड बनाया गया, तो वो जो ब्रेड है वो उपभोक्ता तक तो पहुंचाना पड़ेगा। तो उपभोक्ता तक पहुंचाने के लिए वो किसी डेयरी शॉप में, किसी किराने की शॉप में, या हम कहें सीधे से बाजार तक उसे पहुंचाना होगा। तो इन दोनों ही रास्ते में हम कहेंगे कि परिवहन, ट्रांसपोर्टेशन की ज़रूरत पड़ेगी, परिवहन की आवश्यकता पड़ेगी ना। तो सीधे-सीधे हम एक, एक सरल शब्दों में यदि हम समझें तो हम कहेंगे कि जो तृतीय क्रियाएं होती हैं वो सेवा कार्यों से जुड़ी होती हैं, फिर वो व्यापार के संबंध में हो या विनिमय के संबंध में हो, परिवहन के संबंध में हो, मतलब जो इसमें कार्य किए जाते हैं उसके बदले कोई ना कोई भुगतान जो है वो लिया जाता है, चाहे वो सैलरी के रूप में हो या पारिश्रमिक के रूप में हो।
जैसे ट्रांसपोर्टेशन का काम किया जा रहा है, परिवहन से परिवहन का काम किया जा रहा है आपके प्राथमिक से द्वितीय क्रिया और द्वितीय क्रिया से हम कहें कि जब बाजार तक पहुंचाया जा रहा है तब भी इस दौरान परिवहन की जो सेवा है उसकी आवश्यकता पड़ती है सामान को बाजार तक लाने के लिए। तो वो फ्री में तो आपको ला के देगा नहीं, जो माल आपने मंगाया है, चाहे वो ब्रेड हो या फिर वो रेडीमेड वस्त्र हो या फिर हम कहें कि इस्पात से बनी अलग अलग चीज़ें, चाहे वो बर्तन हो, छोटी सुई हो, जो भी चीज़ है उसको मार्केट तक लाने के लिए अगर वो आपको मार्केट तक पहुंचा रहा है उस पर्टिकुलर सामान को, तो वो फ्री में तो देगा नहीं, उसके लिए वो क्या लेगा, कुछ ना कुछ भुगतान लेगा कि आपके गंतव्य तक आपके माल को उसने पहुंचाया है तो उसके बदले में आप उसको कुछ भुगतान करेंगे। ठीक इसी प्रकार जैसे आप यात्रा करते हैं, आप आ, किसी भी जगह जा रहे हैं, चाहे आप मान लो बिलासपुर में रहते हैं, वहाँ से आप रायपुर जा रहे हैं, रायपुर से आप अंबिकापुर जा रहे हैं, और इसके लिए आप चाहे सड़क परिवहन का सहारा ले रहे हो या रेल परिवहन का सहारा ले रहे हो, तो जब आप सड़क परिवहन से जा रहे हैं, बस से जा रहे हैं, या आप गाड़ी करके जा रहे हैं, टैक्सी कर रहे हैं किराए से, या आप ट्रेन से परिवहन कर रहे हैं, वो भी आपको फ्री में नहीं ले जा रहा। उसके लिए आप क्या कर रहे हैं, या एक किराए के रूप में पैसे का भुगतान कर रहे हैं, तभी आप उस सेवा का लाभ जो है वो उठा पाते हैं। और ठीक इसी प्रकार व्यापार से संबंधित चीज़ें, तो आ, ये जो भी व्यापार और वाणिज्य से जुड़ी <clears throat> चीज़ें होती हैं वो आपके तृतीयक व्यवसाय या तृतीयक क्रिया के अंतर्गत आती हैं। और इसके अलावा जैसे आप शाला में पढ़ते हैं तो शाला में आपको आ, एक शिक्षक, विषय शिक्षक जो होता है वो विषय से संबंधित शिक्षा प्रदान करता है, तो उस शिक्षक को भी शिक्षा के बदले, हालांकि वो मानसिक जो है वो कार्य कर रहा है, लेकिन उसके बदले उसे एक पेमेंट जो है, सैलरी जो है वो प्रदान की जाती है। तो ये सारे कार्य। फिर उच्च स्तर पे भी हम कहें कि कुछ निर्देशन का काम है, ये सभी जो चीज़ें हैं वो टर्शरी एक्टिविटीज़ के अंतर्गत आती हैं। और बच्चों, अभी हमने समझा कि प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी एक्टिविटीज़ क्या है। अब हम इसमें देखेंगे कि हम क्यों इसका अध्ययन कर रहे हैं। हम जनसंख्या पढ़ रहे हैं तो उसमें इन सभी बातों का अध्ययन क्यों कर रहे हैं। हमने ये जो वर्गीकरण देखा उसमें हम ये देखेंगे कि जो भी विकासशील देश हैं, मतलब जितने भी विकासशील देश हैं, चाहे हम भारत की बात करें, बांग्लादेश, नेपाल हो गया, ये सभी जो हैं वहाँ की अधिकतर जनसंख्या जो है वो प्राइमरी एक्टिविटीज़ में लगी हुई होती है, मतलब प्राथमिक क्रिया में संलग्न होते हैं, चाहे वो मत्स्य पालन हो या कृषि से संबंधित कार्य या खनन से संबंधित कार्य। और जो विकसित देश होते हैं, जैसे हम अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन, ये सब की बात कर लें तो यहाँ पर जितने भी विकसित देश हैं वहाँ पर हम देखेंगे ये प्राइमरी एक्टिविटीज़ में लगे लोग बहुत, आ, बहुत कम में, आ, बहुत कम मात्रा में मिलते हैं और वहाँ जो लोग हैं वो अधिकतर तृतीयक कार्यों में ही लगे हुए होते हैं और कुछ जनसंख्या जो है वो सेकेंडरी एक्टिविटीज़ में लगी हुई होती है। तो किसी देश में आ, कितनी जनसंख्या, मतलब जनसंख्या का कितना प्रतिशत जो है वो किस वर्ग के आ, कार्य में लगा हुआ है, किस वर्ग में क्रियाशील है, उससे ये पता चलता है कि वो देश कितना विकसित है या कितना विकासशील देश है। इसलिए हम किसी भी देश की कार्यशील जन, कार्यशील जनसंख्या या व्यावसायिक संरचना का अध्ययन करना हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। अब इन आंकड़ों से आप देख पा रहे होंगे भारत के ही साथ आ, कितने भी आ, भारत के अलावा और अन्य देश जो हैं जो अलग-अलग प्रकार के कार्यों में लगे हुए हैं।